नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ Excel की वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपको rate फॉर्मूले के बारे में बताऊंगा। Rate यानी कि rate ऑफ इंटरेस्ट। जैसा कि आप मेरी पिछली वीडियो में देख चुके होंगे, वहां पर मैंने आपको फाइनेंशियल से रिलेटेड बहुत से फॉर्मूले के बारे में बताया था। तो ये भी हमारा एक फाइनेंशियल formula है, इसमें हम किसी फाइनेंस में से उसमें हमारे कितने rate ऑफ इंटरेस्ट लग रहे हैं उसको हम निकाल सकते हैं। तो चलते हैं हम अपनी Excel सीट पर, उसे करके देखते हैं एक बार। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमारी Excel की सीट है जिस पर मैंने एक डेटाबेस क्रिएट किया हुआ है। मैंने जितने भी फाइनेंशियल फॉर्मूले लगाए हैं मैंने यहाँ पर उसे दिखा रखा है। जो हमारे नए दोस्त हैं उनको मैं एक बार फिर इस टेबल के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे तो लोकेशन दे रखी है, क्योंकि मैंने यहाँ पर फ्लैट सेल किए हैं, या फिर आप ले भी सकते हो, कुछ भी मान सकते हो। यहाँ पर टाइप्स ऑफ फ्लैट दे रखे हैं, टू बेडरूम सेट है, वन बेडरूम सेट है और थ्री बेडरूम सेट भी है। ओके, यहाँ पर उनकी कॉस्ट दे रखी है, प्रेजेंट वैल्यू बोलेंगे उसको। यहाँ पर Rate दे रखा है, rate ऑफ इंटरेस्ट। तो आज हम rate ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर निकालेंगे। तो यहाँ पर ऑलरेडी दे रखा है, अब मान लीजिए नहीं है यहाँ पर, तो हम किस तरह से निकालेंगे वो आपको सिखाएंगे। उसके बाद यहाँ पर दे रखा है नेट पीरियड। नेट पीरियड क्या होता है, कितने ईयर के लिए आप ये फाइनेंस करवा रहे हो। ओके, यहाँ पर पीएमटी मतलब कि आपने जो भी मंथली इंस्टॉलमेंट होती है वो पीएमटी फॉर्मूले से निकालना सीखा था। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर पीरियड दे रखा है, यहाँ पर नेट पीरियड है सेवन ईयर, तो मैंने इसको मंथ वाइज कन्वर्ट कर दिया, यानी कि अगर मंथ में कन्वर्ट करोगे तो 84 मंथ्स होते हैं हमारे सेवन ईयर में, तो वो मैंने यहाँ पर दे रखे हैं। ठीक है, अब आप देखेंगे यहाँ पर मैंने आईपीएमटी फॉर्मूले से अपनी मंथली इंस्टॉलमेंट में से कितना हमारा rate ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है उसको मैंने निकालना सिखाया था। जस्ट उसके बाद मैंने सिखाया था आपको पीपीएमटी, यानी कि आपका जो भी मंथली इंस्टॉलमेंट है उसमें से कंपनी कितना रुपए रखती है उसको मैंने निकालना सिखाया था। उसके बाद मैंने यहाँ पर सम किया तो पीएमटी निकल के आ गया था। जस्ट इसके बाद मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकालना सिखाया था। प्रेजेंट वैल्यू मतलब कि अगर आपके पास Rate दे रखे हो, नेट पीरियड भी दे रखा हो और आपको मंथली इंस्टॉलमेंट भी पता हो, तो आप पी फॉर्मूले से अपनी प्रेजेंट वैल्यू को निकाल सकते हैं। उसके बाद नेट पीरियड मतलब कि NPER, इससे क्या करते हैं हम, इससे हम अपनी किसी भी फाइनेंशियल में से आपका कितना नेट पीरियड हो रहा है वो निकाल सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके पास आपकी प्रेजेंट वैल्यू है और आपको rate ऑफ इंटरेस्ट भी पता है और आपका मंथली इंस्टॉलमेंट क्या है वो भी पता है, तो आप पीरियड भी निकाल सकते हैं NPER फॉर्मूले से। अब मैं आपको Rate निकालना सिखाऊंगा, rate ऑफ इंटरेस्ट। तो चलते हैं हम formula लगाते हैं। आपको मैं formula, formula बार पे इंसर्ट फंक्शन के द्वारा भी लगाना सिखाऊंगा और इक्वल लगाकर। फिलहाल अभी इक्वल लगाते हैं, Rate टाइप करेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे। अब यहाँ पर देखेंगे तो आप सबसे पहले पूछ रहा है नेट पीरियड, मतलब कि आपका भी जो भी नेट पीरियड उसको लेंगे। तो यहाँ पर सेवन ईयर है हमारा, उसको लिया मैंने और इसको मैंने इंटू किया ट्वेल्व से, क्योंकि मुझे मंथ वाइज दिखाना है। कॉमा लगाएंगे, यहाँ पर पूछ रहा है पीएमटी। पीएमटी क्या होता है? आपकी मंथली इंस्टॉलमेंट। तो मंथली इंस्टॉलमेंट मेरी ये दे रखी है, मैंने इसको सिलेक्ट किया। आप चाहें इसके सेल एड्रेस कर सकते हैं जी फाइव। कॉमा लगाएंगे, यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू, प्रेजेंट वैल्यू आपकी ट्वेंटी फाइव लाख दे रखी है, तो मैंने उसको सिलेक्ट किया, कॉमा लगाया। उसके बाद फ्यूचर वैल्यू के लिए जीरो टाइप करेंगे और टाइप्स के लिए आप फिर जीरो टाइप करेंगे। अगर नहीं भी टाइप करते हैं तो भी काम चल जाएगा। आप ब्रैकेट क्लोज करेंगे और आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा, आप यहाँ पर इंटू करते हैं ट्वेल्व का, क्योंकि आपको पर एन एम दिखाना होगा, क्योंकि हमारे रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं वो पर एन एम लगता है हमारा ब्याज। ओके, तो आपने ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया और यहाँ पर इंटर मारेंगे तो आपको अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ रहा है, एट परसेंट, वही मैंने यहाँ पर दे रखा है। तो देखा, एकदम राइट formula है मेरा ये। तो अब आप आगे से अपने किसी भी फाइनेंशियल डिटेल में से अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट बड़े आसानी के साथ निकाल सकते हो। अगर आपको और भी लोकेशन के अनुसार, टाइप्स ऑफ फ्लैट के अनुसार रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने हैं तो आप इसे यहाँ पर फिल आउट कर सकते हो, तो ये सभी जगह पर लग जाएगा। तो मैं इसे फिल आउट करके देखता हूँ ये formula आगे भी सही जाता है कि नहीं। तो मैंने ये फिल आउट किया, तो यहाँ पर भी देखेंगे आप टेन परसेंट दे रखा है सेकेंड के लिए और थर्ड दे रखा है सेवेंटी परसेंट, तो एकदम सही formula है। हाँ, तो मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो चलो मैं इस बार फंक्शन के थ्रू भी आपको बता देता हूँ। इसके लिए मैं नया एक एग्जाम्पल लेता हूँ, उसके लिए सीट सेकंड चलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर मैंने टाइप्स ऑफ कार, मतलब कि मैं कार को सेल कर रहा हूँ, यहाँ पर ले रहा हूँ, कुछ ही मान सकते हैं आप। यहाँ पर उसकी प्रेजेंट वैल्यू दे रखी है, नेट पीरियड दे रखा है और उसकी मंथली इंस्टॉलमेंट दे रखी है। और यहाँ पर मैंने डेट भी निकाल चुका हूँ। फिलहाल इसको डिलीट कर देता हूँ डिलीट बटन से, और मैंने डिलीट कर दिया। अब मैं यहाँ पर रेट निकालूंगा, ठीक है। तो चलते हैं हम अपने formula बार पर और इंसर्ट फंक्शन पर। आप देख रहे होंगे यहाँ पर भी हमारे बहुत से फॉर्मूले आ रहे हैं। तो आप जैसे कि फाइनेंशियल formula है तो आप यहाँ पर भी इसे सर्च कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप यहाँ पर इंसर्ट फंक्शन पे जाएंगे और यहाँ पर आप टाइप करेंगे रेट को और गो करते हैं तो आपका formula जहाँ कहीं भी होगा वो सबसे ऊपर आ जाएगा। ओके, आपने ओके किया। अब यहाँ पर देखते हैं, अब यहाँ पर देखें सबसे पहले पूछ रहा है नेट पीरियड, तो नेट पीरियड आपका कहाँ पर है, ये रहा, ठीक है। नेट पीरियड आप तो ईयर वाइज दे रखा है तो आप इसे मंथ वाइज करेंगे, यानी कि ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करेंगे। अब वो पूछ रहा है पीएमटी, पीएमटी क्या होता है आपकी मंथली इंस्टॉलमेंट, तो आप उसको सिलेक्ट करेंगे। जस्ट उसके बाद आप यहाँ पर पीवी देंगे, पीवी यानी कि प्रेजेंट वैल्यू, यानी कि आपकी कॉस्ट कितनी है उस कार की, उसको देंगे। यहाँ पर एफवी मतलब कि आप यहाँ पर जीरो टाइप कर सकते हैं, ना भी करें तो भी चल जाएगा, टाइप से भी जीरो दे सकते हैं। और आप इस फॉर्मूले में आगे मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व से। आप यहाँ पर ओके करते हैं तो आप इसको दोबारा से यहाँ पर ऐड करके इधर जाके आप यहाँ पर इंटू करेंगे ट्वेल्व से, तो ये आपका पर ईयर का दिखा देगा। तो देखा आपने यहाँ पर टेन परसेंट आया है।
तो आप यहाँ पर फिल आउट करेंगे तो और भी कारों के rate ऑफ इंटरेस्ट पता चल जाएंगे आपको, तो वो भी पता चल गए। तो कितना आसान formula है, मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। तो अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगती है तो हमें लाइक कीजिएगा और हमें कमेंट भी कर सकते हैं। अगर हमसे कुछ पूछना है तो हमारे ask dot Learn By Watch dot com पर जाकर हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। अगर हमारी और वीडियो देखनी है तो W W dot YouTube dot com slash Learn By Watch हमारा चैनल है, उस पर हमें जाकर देख सकते हैं और साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नई वीडियो में, जिसमें हम आपको C U M I P M T formula के बारे में समझाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।